मित्रों, ये छोटी सी चिड़िया मुझे पार्क में बेहोशी की हालत में मिली। इसे देखकर मैं काफ़ी परेशान हुआ कि ये क्यों बेहोश हुई, लेकिन शायद गर्मी के कारण इसको लू लग गई और मैं इसको घर पे लेकर आया। इसको खूब नहलाया और नहलाने के बाद ये तरोताज़ा हो गई और फिर मैंने पार्क में देखा कि ये घोंसला बना रही थी और अपने घोंसला बनाने में लग गई और ये अब बहुत चुस्त दुरुस्त है।
आप देखना देखना आँखें खोल लेना।
मैं इसके अगले भाग में इसके अंडे दिखाऊंगा, इसके बच्चे भी दिखाऊंगा कि ये बेचारी बच गई और इसको देखकर बहुत अच्छा लगता है।
तो बाहर।
देखो कितना खूबसूरत घोंसला बना रही है। अब इसे ना गर्मी लग रही है ना लू लग रही है। अब अपने ये नई पीढ़ी को बसाने में व्यस्त हो गई। आगे देखोगे और भी इसका खूबसूरत दृश्य दिखाई देगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि एक छोटा सा जीव मैंने बचा लिया। ये देखो कितनी खूबसूरत चिड़िया है। इसकी चोंच, इसकी बनावट वाकई लाजवाब है। पक्षियों को भी लू लग जाती, इसलिए गर्मी में पक्षियों के लिए पानी ज़रूर रखना चाहिए जिससे ये बच सकें।